पलवल के उपमंडल होडल में बिती रात को हुई भारी उलाव रिष्टी से किसानों की फसल पूरी तरह से बरबाद हो गई है किसान पसल को देख कर रोई क्यों की किसान की एक वर्ष की मेहनत पर पानी फिर गया है किसान अब हुख मरी के कगार पर पहुंच गए है किसानों का कहना है कि अब वे पूरी तरह से बरबाद हो गए है उनके बच्चों का भविशे भी खराब हो गया किसानों ने कहा कि अब केवल भगमान और सरकार के भरोसी हैं और किसानों ने सरकार से जल्द से जल्द गिर्दावरी करा कर मौपजे की मांगी है है और अब क्या मां करते हैं तो पूरी फ़सल खराब हुगा की यहां नहीं करें अब तक भी दिल्द म्रगेशन गढ़ें और अब तक भी नहीं करें मेरे घुट को बता कय से घरांट यह नहीं पर ओर प्र पूरे सो के सो परतीसर नुकसान है जी राई पूने तीन वज़ और उपर जो आज साढ़े आठ नो बज़ पूरे पूरे सिलिक सिलिक जमी परिये है एक दाने की आस भी कि बच्चे क्या खाम लिए तो क्या मांग करते हैं देखो जिए अब सरकारी करेगी जो भी कच करेगी कितना नुकसान पूरे सो को सो नुकसान है एक दाने की आस यह नहीं है कि आख बालक काहित परिंगे केस कैस भकत कटेर लोग तो क्या किसान की जो लागत है वो भी तो बिल्कुल निकल जी जीरो परसेंट है जी कुछ भी नहीं है जो पट्ट्टेप लिए लिए जिए पर देखें और यह जो गिर्दावरी की जा और जो यह जाके लोन के बारे में सरकार के जिए लोन बारे ने दिंगे तो यह सो कुछनियों चाहिए सब भाई ने मिलनों चाहिए अब तर्फन तो क्या किसान सड़क पर आग जो लब इस वी रात को ऑजी की सब्सक्राइब करें यह कुछन लगा में सरकार तो यह चाहिए तो मैं कितनी जल्दी सरकार को यह काम करना चाहिए जो जल्दी होना चाहिए जी जो बिल्कुल ही हुआ आप ते कई दना थे नुक्सान नुक्सान और रहत बिल्कुल खितम करती हो जी झुक्सान और रहत बिल्कुल उक्सान युक्सान लुक्सान